नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है Civil Dimensions चैनल पर। आज का हमारा टॉपिक है satin enamel paint versus gloss enamel paint. इस प्रैक्टिकल वीडियो में हम फॉलोइंग पॉइंट्स को कवर करेंगे, जैसे enamel paint कौन से पेंट होते हैं, enamel paint को आप कौन-कौन से सरफेसेस पर पेंट करने के लिए यूज़ कर सकते हैं, gloss enamel paint और satin enamel paint में क्या अंतर है, और लास्ट में देंगे कुछ यूज़फुल टिप्स ताकि आप अपने लिए एक सही सिलेक्शन कर पाए। चलिए अब शुरू करते हैं आज का यह वीडियो। सबसे पहले टॉपिक पर ही बात कर लेते हैं, satin enamel और gloss enamel में क्या अंतर है। जैसे कि नाम से ही पता चल रहा है, gloss enamel हुआ चमकदार enamel paint और satin enamel हुआ मैट फिनिश enamel paint. चलिए अब आपको रिसेंटली पेंटेड satin फिनिश और ग्लॉस फिनिश दिखाता हूँ। जैसे कि आप देख रहे हैं, मेरे हाथ में है Dulux super satin enamel paint. इस पेंट का यूज़ हमने इस मेटल पार्टीशन को पेंट करने के लिए किया है। इस पेंट का शेड है charcoal black. Satin enamel paint करने से पहले इस एमएस पार्टीशन पर रेड ऑक्साइड प्राइमर पेंट किया गया, फिर top finish coat satin enamel की की गई है। पास से देखने पर आप देख सकते हैं कि यह फिनिश एक मैट फिनिश है। हाथ से रब करने पर आपको रफ सरफेस जैसा फील होगा। और ये जो आप दानेदार सरफेस देख रहे हैं, एक्चुअल में यह टेक्सचर पेंट रोलर का यूज़ करने की वजह से आया है। अगर पेंट के लिए ब्रश का यूज़ करते हैं तो फाइनल फिनिश में आपको ब्रश के रेशे दिखते हैं। रिकमेंड यही है कि बेटर फिनिश के लिए पेंट रोलर का ही यूज़ करें। अब जो आप वीडियो देख रहे हैं, इस जगह हमने gloss enamel paint का यूज़ किया है। Gloss enamel paint का फिनिश स्मूथ है और यह एक चमकदार भी है। लाइट रिफ्लेक्शन को आप आसानी से ऑब्जर्व कर सकते हैं। अब यह समझते हैं कि enamel paint कौन से पेंट होते हैं। Actually enamel paint solvent based या ऑयल बेस्ड पेंट होते हैं। पुराने समय में enamel paint काफ़ी पॉपुलर हुआ करते थे। दरवाजे, खिड़कियों और हॉस्पिटल, स्कूल्स आदि की दीवारों को पेंट करने के लिए enamel paint का यूज़ किया जाता था, पर उस समय यह सिर्फ ग्लॉस फिनिश में ही आते थे। अब यह ग्लॉस के साथ साथ satin फिनिश में भी आते हैं। enamel paint को पानी और कपड़े की मदद से आसानी से साफ किया जा सकता है। नेक्स्ट पॉइंट, enamel paint को हम किन किन सरफेसेस पर पेंट कर सकते हैं? आंसर इस enamel paint को हम मेटल, वुड और प्लास्टर्ड वॉल तीनों पर ही पेंट कर सकते हैं। पर तीनों ही सरफेस पर पेंट करने से पहले आपको प्राइमर पेंट करना मस्ट है। मेटल या फिर आयरन पर रेड ऑक्साइड या फिर येलो प्राइमर का यूज़ करें। वुड पर आप वुड प्राइमर का यूज़ करें और वॉल पर ऑयल बेस्ड वॉल प्राइमर का यूज़ करें। चलिए अब टेबुलर फॉर्म में डिफरेंस देखते हैं।
सबसे पहले अपीयरेंस, तो gloss enamel paint की अपीयरेंस हाईली रिफ्लेक्टिव होती है, वहीं दूसरी तरफ satin enamel की लेस रिफ्लेक्टिव होती है। Next is paint finish. Gloss enamel की हाई ग्लॉस फिनिश आती है। It gives superior mirror like gloss for your doors, windows and grill gate etcetera. वहीं दूसरी तरफ satin enamel में सॉफ्ट शीन फिनिश आती है। It gives metal a rich look, look more premium than gloss finish. Next point is washability area. Gloss enamel highly washable होते हैं, वहीं दूसरी तरफ satin enamel भी हाईली वॉशेबल होते हैं और आप इसमें स्टेन ईजिली वाइप आउट भी कर सकते हैं। Next point is durability. Gloss enamel makes oil based film that form protected layer for painted surfaces, यानी कि ये एक ऑयल बेस की परत बना लेता है और एक प्रोटेक्टिव लेयर बना देता है आपकी पेंट सर्फेसिस के लिए। वहीं दूसरी तरफ satin enamel एंटी फंगल होते हैं और साथ में यह भी प्रोटेक्टिव लेयर बना देता है। Next point is colour availability. तो gloss enamel के 1737 प्लस कलर अवेलेबल है मार्केट में, वहीं दूसरी तरफ satin enamel के भी 1788 प्लस कलर अवेलेबल है मार्केट में। Next is coverage on metal surfaces. Gloss enamel आपका 50 square feet per litre after 2 coats cover करेगा, वहीं दूसरी तरफ satin enamel 25% ज़्यादा कवरेज करता है gloss enamel से। अगर हम दीवार की बात करें तो 90 से 100 स्क्वायर फीट कवर करेगा पर लीटर आफ्टर 2 कोट्स, वहीं दूसरी तरफ satin enamel 25% ज़्यादा कवरेज करेगा gloss enamel paint से। Next is drying time. Gloss enamel का ड्राइंग टाइम 3 घंटे तक होता है, वहीं दूसरी तरफ satin enamel का ड्राइंग टाइम 2.5 घंटे तक होता है। अब इनकी प्राइस रेंज की बात करते हैं। Gloss enamel 230 से 250 रुपये पर लीटर तक आता है, वहीं दूसरी तरफ satin enamel 280 से 330 रुपये पर लीटर आता है। लास्ट ये क्वेश्चन आता है कि आपके लिए इनमें से कौन सा बेस्ट होगा। इस क्वेश्चन का आंसर यही है कि आप अपने पेंटर को बोलिए कि आपके लिए एक gloss enamel और satin enamel दोनों का सैंपल छोटे से एरिया पर कर कर दिखाएगा और उन दोनों सैंपल को देख आप खुद ही डिसाइड कर सकते हैं कि आपको कौन सा पेंट कराना है। होप ये वीडियो आपके लिए इन्फॉर्मेटिव होगी, तो वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching Civil Dimensions.